एक बार एक बच्चे ने अपने पापा से पुचा पापा मेरी लाइफ की क्या विल्ल्यू है तब ही पापा ने कहा अगर तुम सच में अपनी जिंदगी की कीमत समझना चाहते हो तो मैं तुम्हें एक पत्थर देता हूं इस पत्थर को लेकर मार्केट में चले जाना और कुछ देर बाद ही एक बूड़ी ओरत उसके पास आई और उस पत्थर का प्राइस बुशने लगी वो लड़का एक्दम चुप रहा उसने कुछ नहीं कहा और अपनी दो उंगलियां खड़ी करती तब भी वो बूड़ी ओरत बोली 200 रुपे ठीक है इस पत्थर को मैं तु से खड़ीत लोंगी वो वच्चा एक दम से शोक्ट हो गया कि एक पत्थर की किमत 200 रुपे चुकि पत्थर जन्रली कहीं पर भी मिल जाते हैं लेकिन उसका प्राइस 200 रुपे वो तुरत अपने पापा के पास गया और बोला पापा मुझे मार्केट में एक बुड़ी ओरत मिली थी और इस पत्थर के 200 रुपे देने के लिए तयार थी पापा ने कहा इस बार तुम इस पत्थर को म्यूजियम में लेकर जाना और अगर को इसका प्राइस पूछे तो कुश मत कहना बस अपनी दो उंगली खड़ी कर देना वो लड़का म्यूजियम में गया और वहा मैं इस पत्थर के 20,000 रुपे देने को तयार हूँ ये पत्थर तुम मुझे दे दो वो लड़का फिर से चोप गया और जाकर अपने पापा से कहा पापा म्यूजियम में मुझे एक आदमी मिला था और इस पत्थर के 20,000 रुपे देने को तयार था तब उसके पापा ने कह अब मैं तुम्हें आखरी जगा बेशने जा रहा हूँ और अब तुम्हें जानाए किम्ती पत्थरों की दुकान पर और अगर वहाँ पर भी कोई प्राइस पूछे तो कुछ मत कहिना बस अपनी दो उगलियां खड़ी कर दने वो लड़का चलती से किम्ती पत्थरों की दुकान पर गया और उसने देखा कि एक बुड़ा आदमी था जो काउंटर की पीछे ख़़ा था जैसे ही उस बुड़े इंसान की नजर उस पत्थर पर पड़ी वो एक तम शोक्ट हो गया वो काउंटर से बहाँ निकला और तुरेंट उस बच्चे के आश से वो पत्थर छोड़ा लिया और बोला ओ माइग गौट इस पत्थर की तलाश में मिन अपनी पूरी सिंदगी गुजार दी कहां से मिला है पत्थर और क्या वाईसे इसका कितना लोग है तुम इस पत्थर के लिए वो बच्चा तब भी चुप रहा और अपनी दो उंगलियां खड़ी कर दी तब ही वो बुड़ा आदमी बोला कितने दो लाग रुपे ठीक है मैं इसके लिए तुमें दो लाग रुपे देने को तयार हूँ कि आप अपने आपको कहा रखते है ये आपको डिसाइट करना है कि आपको दो सो रुपे का पत्थर बनना है या फिर दो लाग रुपे का जिन्दगी में कैसार ऐसे लोग होते हैं जो आपसे बहुत प्यार करते हैं उनके लिए आप सब कुछ है और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो आपको सिर्फ फस्तोग रुपे उप्योग करेंगे उनके लिए आप कुछ भी नहीं हो ये आप के ओपर डिपेंड करता है कि आपकी लाइक की वेल्यूड क्या होगी